नमस्कार दोस्तों में होसिनी पांडे स्वागत था सबका एक नई वीडियो में नवहाली में 8 जनूरी 2023 को एक डेली गेसन आया इसलामिक स्कोलर्स का जो 14 कंट्री से आया था जिसमें साउदी अरभिया, उनाटेड अरब, अमिराथ, सीरिया, इजिप्ट, बाहरीन, ट्यूनिसिया, और बोसीनिया और हर्जोगोवीनिया के लोग सामिल थे यानि यहां सबके उलेमा और रहे थे यह स्कोलर्स थे, इसलामिक स्कोलर्स थे तो अब यह किसके तहर आये थे, एक संगठन है, जिसको बोलते है दा वर्ल्ड मुस्लिम कम्यूटी काउंसिल, टी डबलू यम सीसी तो उसी डेली गेशन के अंदर इन लोगों का सेलेक्शन था, जो यह 30 इसलामिक स्कोलर्स थे अब यहां तक यह आए कहां थे चाईना के सीन जी यांग परांथ में आये तव अवर यहां पर आके, जो चीफ थे टी डबलू यम सीसी के, इन्हों ने चाईना की बहुत जादा तारीफ कर यह कहा कि किस तरह से चाइना ने विकास किया है सिंजियांग के लोगों का यानि जो उईगर मुसलिम से उनका किस तरह से विकास किया है और किस तरह से चाइना ने फाइट करी है टेरीजम से और किस तरह से जो है इसलाम का और चाइना का हिस्ट्री रहा है इन सब के बारे में उन्होंने काफी ज़्यादा चाइना की तारीब कर दी लेकिन एक बात इसमें नोटिस करने वाली है कि ये जो डेलीगेशन था ये CCP जो है चाइनिस कमनिस पार्टी उनके लोगों के साथ में ही गया था और उनके निगरानी में ही था ये लोग किसी ऐसे बेक्से नहीं मिल पा इन्होंने काफी तारीब कर दी लेकिन अब इसका थोड़ा अगर हिस्ट्री देखा जाए कि चाइना क्या करता आ रहा है सिंजियांग में तो ये ये समझाने के कोशिस करूंगा कि यह जो टोपिक है इसको मैं कवर क्यों कर रहा हूं क्योंकि इसमें तुर्की कवेंटर आ रहा है अब आपको नाम से पता चल रहा है कि ये पूर्भी तुर्किस्तान था तो इसका मतलब जो उईगर्त थे वह एथेनिकमी तुर्किस हैं य और दुनिया भर में इतना जादा investment कर रखा है चाइना ने इस वज़ा से उनके influence में आ कि ये लोग वहाँ जाके और इस तरह से चाइना की तारीफ कर रहे हैं बाकी वहाँ reality कुछ और है अब reality क्यों कुछ और है इसके पीछे भी एक region है अभी हाली में क्या हुआ था कि तुर् तुर्की और चीन के बीच में relation खराब हो चुका है सिर्फ इसी मुद्दे को लेकर विगूर का जो मामला है क्योंकि तुर्की एक अकेला ऐसा country है पूरे 56 जो Muslim countries हैं जो खुलकर चीन का विरोध करता है वाकि कोई भी country लिटिली विरोध कर नहीं पाती है और ये बात सच भी है कि अगर दुनिया भर में Muslim countries में कोई भी Muslim country है जो काफी power रखती है इन सब्माइटर में तो तुर्की ही है पाकिस्तान भले ही atomic power है लेकिन इसके पास वो दम नहीं है जो चीन के सामने बोले और साथी अरभिया तो कुछ भी नहीं बोल सकता है वो खुद की सुरच्छा नह लेकिन चाइना को जब उसको धरना होता है तब वो कोई friendship नहीं देखता है पाकिस्तान और चाइना की अच्छे से सुनाता है तो इस वज़ा से लिटिली जो विदेश मंतरी हैं टुर्की के उन्होंने बहुत ही CCP को सुनाया है इस मुद्दे पे कि किस तरह से वो जो है genocide करत हैं और जो उईगर लोग हैं जो ethnically Turkish हैं उनके साथ अत्याचार कर रहे हैं और लिटिली उनके इन सब सब्दों से और जिस तरह से तुर्की सपोर्ड कर रहा है उईगर Muslims का इंदा future आप देखोगे कि बहुत सारे Muslim country जो है वो मुखर होकर आलोचना करेंगी चीन का और इससे देखो हमें क्या फाइदा होगा हमें जो फाइदा होगा वो मैं अभी बताता हूं लेकिन पहले मैं समझा देता हूं यह उईगर वाला जो हिस्ट्री है यह किस तरह से चाहिना ने इसमें खेल कर दिया है तो जब उन्निस उन्चास में करांती हुई हो सिंज्यांग जो सिंज्यांग में जो मूल निवासी थे उनके रीती रिवाजों और आदतों को बदलने की कोशिस की और को इस तरह से दिखा है अपने हां चाइनीज को कि यह एकदम से विदेशी अक्रमन कारी थे इनका यहां पर कोई लेना देना नहीं है यहां पर आ गये थे और उसके बा दिया और धार्मिक सिच्छा को भी बंद कर दिया और लोगों को खतना और अंतर धार्मिक विवास से वंचित कर दिया और इसके बाद में क्या हुआ कि दूर दूर तक लगभग में 29545 में से केवल 1400 महजिदे ही थी जिन में आजान हो गयरा होता था वो भी बिड़ाव बंद पढ़ गई थी क्योंकि चाइना ने लिटिली परतिभन लगा दिया था और कोई भी धार्मिक यह जो कैसन नहीं हो सकता था जो सिंज्यां के विगर मुसलिम्स थे और उनके रित रिवाजों को भी बंद कर दिया जो भी उनका खुद का नियम था इसलामिक तोड़ त परसत हो गई और इसी टाइम के आसपास में जो मुसलिम संख्या थी वह असी परसन से घटकर 45 परसन रह गई और 1978 के आर्थिक सुधारों के कारण जो उनका एकनोमिक रिफोर्म हुआ उसके बास से जो उईगर मुसलिम थे और जो अन्य मुसलिम अल्प संख्यक थे उनके ब गुरवादी हो गए क्योंकि लोगों को यह बात पता चल गए कि अभी चाइना हमें छोड़ने वाला है नहीं तो लिटिली वो लोग फिर फ्रस्टेटेड होकर और कुछ उल्टे सिधे काम में इंवल्व हो गया और उसके बाद में चाइना ने उनको घोशित कर दिया आतं सिंजियांग की जियोगराफी देखा जाए और उसके अकोर्डिंग देखा जाए कि यह चाइना के लिए कितना इंपोर्टेंट है तो जो चाइना ने 2013 में बहुत ही ज्यादा महत्तोकांची योजना बेल्टेंड रोड एनी सिटी यानि भी आराई का अनवरण किया था उस उसको डिस्ट्रोय करी देगी आज नहीं तो कल जब लिटली प्योके को वापस लेगी उस टाइम पे और तब देख लेंगे चीन को भी और पाकिस्तान को भी तो इस वज़ा से सिंजियांग काफी इंपोर्टेंट है लेकिन अब करें क्या सिंजियांग में उईगर मुसिल उसको यह खो सकते नहीं हैं वहां के लोग हैं वो चाइनीज है नहीं वो लिटली एथिनिकली तुर्किस हैं और वो अपने आपको एटोमन अंपायर का वनसज मानते हैं तो इस तरह से उनके अलग ही रोब हैं और तुर्की इसलिए उनका सपोर्ट भी करता है और जब से सी पायरीक नियोजन का उलंगन जैसा अपराध है उन सब में बहुत है भी इनको पनिस्मेंट मिलती है और डेर्ड मिलियन से अधिक मुसल्मानों को एक कंसंट्रेशन केंप में बंद कर दिया है और इसके अलामा बहुत जादा अत्याचार किया है लिटिली जवरन गर्भ नि पूटी नहीं देता है मैं एक वीडियो देख रहा था जिसमें BBC के रिपोर्टर्स गए थे और वो चाह रहे थे कि कुछ कोई गर्स मुसलिम है उनका वो कोई बयान ले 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 या कोई उनसे बात चीत कर ले वो लिटिली बात ही नहीं कर रहे थे इतना डिर रहे थे और आर चाइनिज प्रेस है ग्लोबल टाइम सो गहरा वो तो सरकारी मीडिया है इस वजह से वहां के कुछ इस तरह से रिपोर्टिंग हो नहीं सकती जिसमें कोई सच बाहरा है बाहर का जो भी कोई जाता है उसको लोग कैमरा चलाने नहीं देते हैं और कैमरे के पीछे तो जब उन में सेट कर दिये उनको किसी लिवर और क्रिटनी की कमी थी तो उन पर लगा दिये गए इस तरह से उन्हों यह अत्याचार किया और और उईगरों की संस्कृति को मिटाने के लिए लगवे में 440 से अधिक उईगर बुद्ध जीवियों को गिरिपतार भी किया गया जो जियांग परांत में तो युएसे ने तो लिटिली बोल दिया था हमें कपास नहीं चाहिए कपास इसलिए नहीं चाहिए क्योंकि वह कपास जो बंधुआ मजदूरी होती है उसके तहट उगवाया था चाइना ने और उसको बेचना चाह रहा था दुनिया में तो लिटिली फ्यूचर ये लोग तो कुछ नहीं कर सकते और अब इसमें इंडिया का क्या बैनी फीट है अगर चाइना को इस तरह से मुस्लिम देश धर लेते हैं तो इसमें फाइदा यही रहेगा कि इनकी मार्केट वैलू जो है डाउन हो जाएगी और इनका बिरोध होगा इनके समानों का वहिसकार होगा विदेशों में इंडिया इंट्री लेगा वहाँ पर और यह काफी अच्छा होगा क्योंकि हमें मार्केट चाहिए क्योंकि इंडिया भी लिटिली एमर्ज कर रहा है वर्ड फैक्ट्री के रूप में अगर टर्की को छोड़ दिया जाए तो कोई भी मुस है वह यूरोप में पढ़ता है तो इस वजह से उसके जो विचार है काफी ठीक ठाक है हुमन राइट हो गए राको लेकर और रही बात एकनोमी की तो उसकी भी एकनोमी गिर रही है उसकी लीरा टर्किस लीरा गिर रही है उसके बावजूद और चाइना को धंका रहा है ले जैसे की बंगला देश में बहुत सारा बिरोध प्रदाशन हुआ था उईगर मुस्लिमों के सपोर्ट में तो अगर ऐसे और कुछ दो चार नेशन है जिकि बंगला देश भी काफी अच्छा पार्टनर है चाइना का अगर वहां पर ऐसा होता है तो उसके सामान वहां नहीं है वो फर्ग नहीं पड़ता है जिसके पास पहिसा बहुत होता है उसको चोटे मोटे पाप लगते ही नहीं है वह हो रहा है साओधी अरभिया जैसा देश कुछ बोल ही नहीं रहा है जो डेली गैसाना है वो तारीफ करके गया है वर्ड मिसुलिम कमुनिटी काउंसिल का बा